हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
इस एपिसोड के प्रस्तुत करता है नेतिप्योर वाटर प्यूरिफिकेशन सॉल्यूशंस।
आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे Telangana में बहुत ही जल्द होने वाले Graduate MLC Elections के बारे में, जिसमें वोटर्स को दोबारा नए सिरे से फिर से एनरोल करना होगा और Mahabubnagar-Ranga Reddy- Hyderabad Graduates Constituency में वोटर्स को एनरोल करने की आखिरी तारीख है 31 December 2020, यानी कि सिर्फ 5 दिन बचे हैं। तो मेरा ये वीडियो गौर से देखिए और ये वीडियो देखने के बाद आप कंप्लीटली समझ जाएंगे कि Legislative Council क्या होता है, ये इलेक्शंस क्यों हो रहे हैं, इसमें एनरोल करने का प्रोसेस क्या है और फिर ये इलेक्शंस हम सबके लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। अगर आप मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मेरे वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब और बेल आइकन को एक बार ज़रूर दबा दें ताकि मेरा अपलोड किया हुआ हर इम्पॉर्टेंट वीडियो का अलर्ट आपको फ़ौरन मिल जाए। आज के इस टॉपिक को मैं सिंप्लीफाई करके लॉजिकल सीक्वेंस में समझाने की कोशिश करूंगा। आप तो जानते ही होंगे कि India में 29 States और 7 Union Territories हैं। Centre में है Parliament House और हर State में होती है एक Legislative Assembly, जिसे हम Hindi में Vidhan Sabha और Urdu में कहते हैं Qnoon Saaz Assembly. India में चाहे Centre हो या State, यहाँ के हर लेजिस्लेटिव बॉडी में दो chambers होते हैं, जैसे कि Parliament House में है Lok Sabha और Rajya Sabha. Lower house को Lok Sabha कहते हैं और Upper house को Rajya Sabha. ठीक इसी तरह State legislature भी दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक है lower house की तरह जिसे हम कहते हैं Legislative Assembly और दूसरा है Upper house की तरह जिसे हम कहते हैं Legislative Council. इस सिस्टम को bicameral legislature या bicameral system भी कहा जाता है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि Centre ने State को ये इख्तियार दिया है कि वो चाहे तो bicameral system follow करें या फिर वो चाहे तो यूनिकैमरल सिस्टम फॉलो करें। इसीलिए India में सारे 29 States में ये bicameral legislative system नहीं है। India में सिर्फ 6 States ने इस सिस्टम को अपनाया है और उन 6 States के नाम हैं आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटका, महाराष्ट्र, Telangana और उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर ये bicameral system है और बाकी के States में यूनिकैमरल सिस्टम, यानी कि इन्हीं 6 States में लेजिस्लेटिव काउंसिल्स हैं और बाकी के States में लेजिस्लेटिव काउंसिल्स नहीं हैं। वो States सिर्फ Legislative Assembly के बल पर चलते हैं। 1985 में एन टी रामा राव जो यहाँ के चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने Legislative Council को एबॉलिश कर दिया था।
उसकी वजह ये बताई थी कि वो इसे स्टेट पर एक गैर ज़रूरी बर्डन समझते थे, बहुत सारे अखराजात हुआ करते थे इस Legislative Council को मेंटेन करने में। लेकिन एक्सपर्ट्स का मानना ये था कि असल वजह वो नहीं थी, असल वजह ये थी कि उन दिनों Legislative Council में कांग्रेस पार्टी की अक्सरियत थी, जिससे लीड कर रहे थे के रोशैया, और इस वजह से एन टी रामा राव की गवर्नमेंट जो नए लेजिस्लेशंस लाती, इनमें काफ़ी बाधाएं पड़ रही थी, इन्हें Legislative Council से पास करवाना मुश्किल हो रहा था, इसीलिए एन टी रामा राव ने Legislative Council से अपना पीछा छुड़ाना चाहा। वजह चाहे जो भी हो, यह अबॉलिश हो गया था, लेकिन उसके ठीक 22 साल बाद 2007 में जब Congress leader doctor Y S Rajasekhar Reddy Andhra Pradesh के चीफ मिनिस्टर बने, तब उन्होंने दोबारा इस Legislative Council को रिवाइव किया और फिर से आंध्र प्रदेश में Legislative Council कायम हुआ और दोबारा ये bicameral system लाया गया। आंध्र प्रदेश स्टेट का बाइफर्केशन साल 2014 में हुआ था और इसे दो रियासतों में बांट दिया गया, एक आंध्र प्रदेश और दूसरा तेलंगाना। इस बाइफर्केशन के बाद नई Legislative Council अमल में आई। ये Legislative Council जिसमें 40 मेंबर हैं, इनमें है एक चेयरमैन और दूसरे डिप्यूटी चेयरमैन। चेयरमैन है श्री गुट्टा सुखेंदर रेड्डी और डिप्यूटी चेयरमैन है श्री नेथी विद्यासागर। अब ये दोनों चेयरमैन और deputy chairman state cabinet ministers का रैंक पे हैं और जो 40 मेंबर्स हैं उन्हें कुछ इस तरह से Legislative Council पहुंचाया गया। 40 में 1/3 यानी कि 14 मेंबर्स को State Legislative Assembly ने चुना है, यानी कि जिन लोगों को आपने एमएलए इलेक्ट किया है उन एमएलएज ने 14 मेंबर्स को इलेक्ट करके Legislative Council पहुंचाया और एक 1/3 मेंबर्स यानी कि और 14 मेंबर्स को लोकल बॉडीज़ जैसे म्यूनिसिपैलिटी, जिसे आप तेलंगाना में बल्दिया कहते हैं, इन लोगों ने इलेक्ट करके Legislative Council पहुंचाया और 1/12 स्ट्रेंथ यानी कि और 3 मेंबर्स को एक्सक्लूसिवली टीचर्स ने इलेक्ट करके Legislative Council पहुंचाया और 1/6 स्ट्रेंथ यानी कि 40 में 6 लोगों को गवर्नर ने नॉमिनेट किया और फिर 1/12 यानी कि 3 मेंबर्स को अब पब्लिक यानी कि आप में जो ग्रेजुएट्स हैं वो लोग इलेक्ट करके Legislative Council पहुंचाएंगे। इस तरह अगर आप ये सारे नंबर्स को ऐड करेंगे तो हो जाएंगे 40 और ये 40 मेंबर्स में आप देखिए किस तरह कुछ लोगों को Legislative Assembly ने इलेक्ट किया, कुछ लोगों को टीचर्स ने इलेक्ट किया, कुछ लोगों को गवर्नर ने नॉमिनेट किया, कुछ लोगों को लोकल बॉडीज़ ने इलेक्ट किया और कुछ लोगों को पब्लिक ने, लेकिन सिर्फ उन्हीं लोगों ने जो ग्रेजुएट्स हैं उन्होंने इलेक्ट करके पहुंचाया है Legislative Council. और अगर आप ये पार्टी एफिलिएशंस भी देखें तो ये भी इंटरेस्टिंग है कि जो टोटल 40 मेंबर्स हैं इनमें 30 मेंबर्स हैं टीआरएस के, 3 मेंबर्स हैं इंडिपेंडेंट, 3 मेंबर्स हैं नॉमिनेटेड, 2 मेंबर्स हैं एआईएमआईएम से, 1 मेंबर हैं बीजेपी से और 1 मेंबर आईएनसी। तो आप देखेंगे इस तरह से Legislative Council में टीआरएस पार्टी की अक्सरियत है। और ये जो 3 ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, ये हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक आपका इलेक्ट किया हुआ Legislative Council member है। और ये कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, एक तो है नलगोंडा, वरंगल, खम्मम, दूसरा है निज़ामाबाद, आदिलाबाद, मेदक, करीमनगर और तीसरा है Mahabubnagar-Ranga Reddy, Hyderabad. ये 3 ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं जहां पर अभी अगले साल February में, यानी कि अभी सिर्फ 2 महीने हैं, इलेक्शंस होंगे, क्योंकि जो, क्योंकि जो नलगोंडा, वरंगल, खम्मम के इलेक्टेड एमएलसी थे पी राजेश्वर रेड्डी टीआरएस पार्टी के, इनका टेन्योर खत्म होने वाला है। और जो Mahabubnagar-Ranga Reddy, Hyderabad के इलेक्टेड एमएलसी थे बीजेपी के एन रामचंद्र राव, इनका भी टेन्योर खत्म होने वाला है। इन दोनों का टेन्योर 29 मार्च 2021 को ख़त्म होगा, इसीलिए अब ये इलेक्शंस February में होने वाले हैं। तो अब असेंबली इलेक्शंस में जिस तरह से हर आदमी, हर सिटीज़न वोट कर सकता था, यहाँ पर ऐसा नहीं है। MLC Elections में सिर्फ ग्रेजुएट्स वोट कर सकते हैं। क्वालिफाइड ग्रेजुएट्स या जिन लोगों ने एक डिप्लोमा किया हो एटलीस्ट जो ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट हो, ऐसे ही लोग वोट डाल सकते हैं। Legislative Council Elections इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक ऐसी बॉडी है जैसे कि Parliament House में Rajya Sabha को इख्तियार है कि वो हर lower house में पास होने वाले बिल्स पर नज़र रखें और फिर फाइनली उन्हें अप्रूव करें। ठीक उसी तरह Legislative Council भी state लेवल पर जो लेजिस्लेशंस, जो लॉज बनाए जाते हैं state में Legislative Assembly पे, उस पे एक नज़र रखता है या फिर उस पर ब्रेक लगाएं। तो जो लॉज और लेजिस्लेशन Legislative Assembly में पास होता है, ये Legislative Council के ज़रिए पास करवाना फाइनली ज़रूरी होता है, इससे पहले कि वो state में एक लॉ बन जाए। तो इसीलिए ये Legislative Council में एजुकेटेड लोगों को एजुकेटेड लोगों के ज़रिए से ही इलेक्ट करके पहुंचाया जाता है। तो अब इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में रहने वाले ग्रेजुएट्स एक मैटर ऑफ प्रिविलेज भी से समझ सकते हैं कि ये इलेक्शंस में ग्रेजुएट्स को ये मौका दिया जा रहा है कि आप ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट पोजीशन के लिए MLC को इलेक्ट करें और Legislative Council पहुंचाएं। तो अब आप समझ गए होंगे क्यों MLC Elections इतने इम्पॉर्टेंट है, इसमें क्यों ग्रेजुएट्स या डिप्लोमा होल्डर्स को अपना वोट डालना ज़रूरी है। और Mahabubnagar-Ranga Reddy- Hyderabad की जो Graduates Constituency है इसमें एनरोल करने की आखिरी तारीख 31 December 2020 है। आपको सिर्फ इतना करना है कि अपनी एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और अपने ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट को ऑनलाइन अपलोड करना है और ख़ुद को as a eligible voter register करना है। वेबसाइट है C E O Telangana dot N I C dot in. ये वेबसाइट जो मेरे स्क्रीन पे नज़र आ रहा है और मैं ये लिंक अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा ताकि आप वहां जाकर ये लिंक खोल सकें। और फिर जब आप ये वेबसाइट खोलेंगे तो इसके होम पेज पर आपको मिलेगा MLC Graduates Form 18। ये फॉर्म 18 आपको फिल करना है जिसमें आपके सारे पर्सनल डिटेल्स हैं और इसी फॉर्म में आपको अपलोड करना है अपनी एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और अपनी ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट और सबमिट करना है। और फाइनली जनवरी में एक लिस्ट जारी होगी जिसमें सारे एलिजिबल वोटर्स के नाम होंगे और फिर इस तरह से आपको अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से अपने MLC को इलेक्ट करना है। और इसके अलावा हर एरिया में Mahabubnagar-Ranga Reddy और Hyderabad में कई लोकल NGOs, पॉलिटिकल पार्टीज और सोशल वर्कर्स ने एक कैंप चला रखा है जहां पर आप मदद मांग सकते हैं। अगर आपको खुद को ऑनलाइन एनरोल करने में दुश्वारी हो रही हो तो आप इनको अप्रोच कर सकते हैं। मेरे स्क्रीन पर भी आपको कुछ नंबर्स नज़र आ रहे हैं, ये भी कुछ वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में मदद कर रहे हैं लोगों को एनरोल करवाने में। इसके अलावा अगर आप मुझसे भी कोई डाउट पूछना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के नीचे दिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके पूछें, मैं आपके सवालों के जवाब जल्द से जल्द देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो अगले 5 दिनों में प्रायोरिटी में सब ग्रेजुएट्स और डिप्लोमा होल्डर्स को चाहिए कि वो खुद को इस वेबसाइट पर या फिर इन वॉलंटियर्स या NGOs की मदद से एनरोल करें और अपना वोट ज़रूर दें, ये आपका हक है।